पहला कदम सीजन 3 के इस लॉंच पर आप सबका एक बार फिर से स्वागत है और अब हमारे साथ बाजार के जाने माने एक्सपर्स जुड़ रहे हैं कि यहां हमारे साथ है अरुन फुकराल साब एक्सिस सेकुर्टी जो पहला कदम के सीजन 3 में हमारा पूरा साथ देने वाले हैं हमारे साथ एक और खास मेंद जुड़ रहे हैं वह है प्रविय अगरवाल साब और यह को फाउंडर और कोफो सचाल में है और ग्लोबल सोलीशन में हमारे साथ इस बार पढ़ा कदम में सीजन 3 में सास देने वाले हैं और बाजर के जने माह glyc निलेश शाह साब को तो आप सब पैचानते ही हैं MDA और CEO, KOTAC Mutual Fund के आप सबता स्वागत है लेकिन जनरली हिंदुस्तान में तो हमारी आदत है कि जब तक हमारे सर पर छत न हो यानि कि गर न हो तब तक हम किसी और इंवेस्टमेंट के बारे में सोचते नहीं और खासर से जब फाइनिशल इंवेस्टमेंट की बात आए तो इस बार हमने एक और पार्टनर चुना है वो है सिगनेचर ग्लोबल और जो अफोर्डेबल हाउजिंग में एक बड़ा काम करते हैं तो अगरवाल साब ये बताईए कि लोगों की तो आदत है बले हम कितना अब भी उन्हें कहें जब तक घर नहीं होगा तब तक बात आगे बढ़ेगी नहीं तो ये अफोर्डेबल हाउजिंग ये सस्ते घर देने के लिए आप क्या कर रहे हैं पहले तो मैं आपको धन्यवाद करना चाहूँगा सीनमीची आवाज को जनके माध्यम से हम अपनी आम आदमी तक अपनी आवाज पचा सकते हैं आपने बहुत सवाल किया कि एक परसन के सर की ओपर छट होना उसका मस्ट है उसका सपना होता है उसका कि घर बने और एक चीज और मैंने कोई डैलोग सारुक खान की मूवी में सुना था कि जब आप किसी चीज की इच्छा करते हैं तो सारी काइनात ओम शांती ओम का उसकी तरफ आपको जब आप किसी चीज को बड़ी शिद्दच से चाते तो पूरी काइनात आपको उससे मिला मैं इतना अच्छा तो नहीं बोल पारा हूं शारुक जी इतना लेकिन कोशिश कर लिए तो शायद मोदी जी की पूरी काइनात आज जो लोगों की घर पाने की इच्छा है उसकी उनकी पूरी काइनाथ आपकी तरफ उसको घर पाने की जिच्छा को पूरी करने में लगी हुई है एक छोटा समय डाटा शेयर करना चाहूंगा आपसे कि आज मिडल क्लास अरबन पॉपुलेशन इंडिया में करीबन पौने दो क्रोड लोग ऐसे हैं जिनके सिर्पे छट नहीं है मोदी जी अपना एक मिशन बनाया हाउस्विंग फर एल ट्वंटी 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 ट्व जिसमें करी में छे क्रोड हाउसोल्ड को एंटायर इंडिया लेवल पे घर देने की कुशिश्च पौने दो क्रोड लोग अर्बन एरिया में आते ह हर साल एक सवा करोड लोग बढ़ रहे हैं तो यानि की बहुत बड़ी समश्चा बनने जा रही है कि उन लोगों की अफोर्डिबिल्टी में घर नहीं आ रहा है और वो लोग रेंटल पे रह रहे हैं I think so इस टाइम गवर्मेंट ने अपनी पूरी ताकत उस अफोर्डिबल वाले हैं जो लोगों को चुकाने वाला है लेकिन उस दिन भी क्या बोलते हैं अफोर्डेवल आउसिंग के लिए वो प्रधान मंत्री आवासी उजणा के अंदर सी एलेसे स्की में लोगों के इंटरस्ट बेनिफिट की बाते करते हैं आज गवर्मेंट प्रधान मंत्री आ अफोर्डेवल है बिल्कुल तो यानि कि आपको सोच समझ कर शेर खरीदने हैं अगर आप सीधे तोर पर खरीदना चाहिए लेकिन हम अफोर्डेवल हाउसिंग की बात कर रहे थे हैं अगर मेरी बिल्डिंग में एक फ्लैट एक करोड रुपर का मिलता है ठीक है और हॉम ल क्या है प्रधान मंतरी आवासे उजना के तहत आज डिफरेंट अलग-अलग गवर्मेंट्स अपनी अफोर्डेवल हाउसिंग की स्कीम्स अलग-अलग स्टेट्स में ला रही हैं आज आप हर्याना में हर्याना में हर्याना अफोर्डेवल हाउसिंग स्कीम्स अलग से आता है हर्याना फोड़ेबल ऑसिंग पॉलिसी के तहट वहां वही फ्लैट 25 लाक रुपे मिल रहा है पस फर्क क्या है उसमें स्पेस का यूटलाइशन बहतर से हो रहा है एक प्रैक्टिकल एक साइज उसमें डेवलप हो रहा है एक उन्होंने पीपल डेंस्टी के नौम सेम यूपी में भी इसी तरह से हो रहा है यूपी में भी वो लोग नई पॉलिसी ला रहे हैं जो प्रधानमंत्री आवासी हो जना के तहट उसमें भी वो टिकट साइज यही वाला एट्रस कर रहा है क्योंकि जो बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिनके अफोड़िबल्टी गर म पास पास का घर वो अफोड कर सकता है दूसरी अफोड़िबल्टी में यह बात बुलना चाहूंगा मैं वैली आउसिंग की अज क्या है अफोड़िबल्टी को टू सेंस में लोग ऐसे समझते थे कि आउट ऑफ सिटी जाके आपने घर लिया क्योंकि वो सस्ता है और बाद म से अपने काम पी जा सकते हैं विदिन हाफ एन आर आप सो कनेक करस्ते और इंफ्राचर के तोर पे भी गौवर्मन का बहुत जाज जोर आ रहा है तो आज तीस लाख रुपे घर में आज 6 लाख रुपे का जो लोन है उसको साड़े 6% की इंटरस्ट की सबसेटी दे रहे हैं उसकी EMI अगर 6 लाख रुपे के लोन पर 500 रुपे की आती है आज उसकी 2300 रुपे पर मन्त EMI में सेविंग हो रही है प्लस तीसरा अफोरड़ेबल्टी के सेंस में एक बात और कहना चाहूंगा साइजिंग एक अभी लास्ट वाले बजट में उससे भी पहले एक बजट में चेंजिस भी लेके आए लोग एट्टी आईवे करके एक सेक्शन लेके आए हैं जो अफोरड़ेबल हाउसिंग को टेकल करता है इसके अंदर उन्होंने दो डिफाइन किया 30 स्कूर मिटर कार्पेट एरिय विदिन मेट्रो सिटीज एंड आउट अफ डैट 60 स्कूर मिटर कार्पेट एरिया यानि कि जो उनकी ऑप्टिमम यूटलाइशन के बिस पे लोगों की डेली बिस की नीड है उसको पूरा करता है और उसको प्रधानमंत्री आवासियोजना के साथ उन्होंने जोड दिया अ पैसे 12 लाख रुपे और 12-18 लाख रुपे यानि कि उन्होंने जितने भी आपकी लोवर मिडल क्लास कहने का मतलब है कि अब इतने सस्ते घर मिल सकते हैं कि वह घर खरीने के बाद भी लोगों के पास फाइनिशिल सेविंग स्टोक मार्केट में दिलेश भई और ठोकराल साब के पास जाने के लिए पैसे बचेंगे रहे बिल्कुल आज इसकी इमाई बच रही है तेइस सो रुपे परमंत की इमाई बच रही है वो एसा एपी में जाके इन्वेस्ट करें लेलीजी के पास त इसको इंपेक्ट करेंगा एक तरसे आपके लिए गर भी हो गया और गर होने के बाद पैसे बचेंगे कर दो